Surfaces का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Surfaces का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो सरफेस का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Surfaces, यानी कि एक से ज़्यादा सरफेस को हम Surfaces कहते हैं। और सरफेस का अर्थ होता है तल, सतह, बाहरी हिस्सा, ऊपरी भाग, पृष्ठ या धरातल। तो एक से ज़्यादा तलों, सतहों, बाहरी हिस्सों, ऊपरी भागों, पृष्ठों या धरातलों को हम Surfaces कहते हैं। इसके अलावा इसका वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में सरफेस का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं जिससे Surfaces बनता है। और Surfaces का अर्थ होता है कि सरफेस करता है या करती है। और सरफेस करने का अर्थ होता है चढ़ाना, दिखाई देना, प्रकट होना या उतराना। तो Surfaces का मतलब हुआ कि चढ़ाता है या चढ़ाती है, दिखाई देता है या देती है, या इसी तरीके से प्रकट होता है या होती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि एक घन में छह सतहें होती हैं तो आप कहेंगे a cube has six surfaces, a cube has six surfaces. या अगर आप ये कहना चाहें कि प्रकाश किरणें काली सतहों द्वारा अवशोषित होती हैं तो आप कहेंगे light rays are absorbed by black surfaces, light rays are absorbed by black surfaces. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने सभी सतहों को साफ कर दिया तो आप कहेंगे she wiped all the surfaces clean, she wiped all the surfaces clean.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।